एक ताइवानी कंपनी Foxlink Apple के आईफोन के केबल का निर्माता और आपूर्तिकर्ता है। Foxlink की भारत के Andhra Pradesh में एक निर्माण इकाई है जिसे 2020 में स्थापित किया गया था। Andhra Pradesh में 2020 में स्थापित Foxlink निर्माण इकाई केवल आईफोन के लिए केबल बनाती है। 27 फरवरी 2023 को दोपहर करीब एक बजकर पंद्रह मिनट पर फैक्ट्री में भीषण आग लग गई। आग तेजी से पूरे शेड में फैल गई। भीषण आग लगने के बाद वहां काम कर रहे करीब साढ़े सात सौ लोग बाहर निकलने में सफल रहे। ये एक भीषण ज्वाला थी। घटनास्थल का दौरा करने वाले पुलिस उपाधीक्षक ने कहा कि शुक्र है कि कोई जानहानि नहीं हुई और सभी सुरक्षित है। तेजी से फैल रही आग के कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है। DSP ने कहा कि आग बुझाने वाले यंत्र थे और काम कर रहे थे। हालांकि smoke detector और स्प्रिंकलर काम नहीं कर रहे थे। यहां तक कि fire hydrant, जिससे अग्निशमन कर्मी पानी प्राप्त करने के लिए अपने होज को जोड़ सकते हैं, वो भी काम नहीं कर रहे थे। फायर अलार्म सिस्टम भी काम नहीं कर रहा था। फैक्ट्री फायर कंप्लायंट नहीं थी। facility में रखे fibre, शीट और स्पॉन्ज के कारण आग तेजी से फैल गई। अनुमान है कि मशीनरी भी जलकर खाक हो जाने से कंपनी को 100 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। सौभाग्य से कारखाना बीमा द्वारा कवर किया गया था और कंपनी राशि का दावा कर पाएगी। मुख्य शेड आग में जलकर खाक हो गया, जबकि पास के अन्य दो शेड, जिसमें dining area और किचन थे, वो सुरक्षित है। बताया जा रहा है कि कुछ क्षेत्र दो सप्ताह में काम फिर से शुरू कर पाएंगे।
जबकि पूर्ण संचालन दो महीने तक फिर से शुरू नहीं हो पाएगा। कितनी विनाशकारी आग थी। Apple ने कमेंट के अनुरोध का तुरंत जवाब नहीं दिया। इसके बाद एक और ऐसी ही घटना 1 मार्च 2023 को दिल्ली में हुई। दिल्ली के रोशनारा रोड में एक बिल्डिंग थी जिसमें ऑफिसें और गोदाम थे। इस तीन मंजिला इमारत के भूतल में आग लग गई, जो तुरंत फैल गई और पूरी इमारत को अपनी चपेट में ले लिया। लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया। आग इतनी भीषण थी कि दमकल विभाग ने आग पर काबू पाने के लिए कम से कम 18 ट्रक और 100 दमकल कर्मी भेजे। जब दमकल कर्मी आग पर काबू पाने की कोशिश कर रहे थे तो चंद सेकंड में ही पूरी इमारत ढह गई। दमकल कर्मियों की जान तो बाल बाल बच गई, लेकिन उनमें से तीन को मामूली चोटें आई। हमें सावधान रहने की ज़रूरत है क्योंकि आग की घटनाएं बढ़ रही है। एक दिल्ली में और एक Andhra Pradesh में हुई।
हे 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 सुनिए, सेंसस का गूगल फॉर्म मैंने तो भर दिया है, आप भी जल्दी भरिए।